पिट्रोल चोर जबलपूर नाम के गाउ में बिट्टू नाम के एक आदमी रहता था उसका एक खटारा सा गाड़ी था गाड़ी लीटर का 15 से 20 किलोमेटर मैलेज देती उस गाउ में महेश नाम का एक मेकानिक भी था बिट्टू जब भी अपना गाड़ी उसके पास लाता था ए कितने बार बताओ तुझे तेरा गाड़ी का मैलेज बढ़ाना मेरी बस की बात नहीं है बाई इंजिन का बोर कराना है कहते कहते मैं बोर हो गया हूँ गाड़ी बदल ले या पेट्रोल बंक में चोरी करना शुरू कर अरे ऐसा का है बोला थो जड़ा देखो न चलो ठीक है इस बार के लिए कुछ कर देता हूँ उस गाउ में पेट्रोल बंक नहीं था तो बिट्टू पेट्रोल भराने पास के गाउं जा रहा था इतने में गाड़ी रुग गया वाँ प्रे पेट्रोल बंक तो अब भी 10 किलोमेटर है कैकर गाड़ी को लात मरते हुए कहा अरे भीक मंग के पेट्रोल भरायतर में पूरा पी गया बंक तक भी नहीं पहुचा कैकर उसने गाड़ी को डाण दिया वो गाड़ी को धकेलते था, एक धाबे के पास उसे दूसरा बाइक दिखा, तो उसे एक तरकीब सुचा, एक पाइप लेकर वो उस बाइक के पास पहुचा और आसपास देख लिया, उसे कोई दिखा नहीं, उसने टैंक का कवर खोल दिया और पाइप उसमें डाल दिया, मुह से पेट्रोल खीचा औ फिर पेट्रोल लाकर अपने बाइक में भर दिया, अरे ये तो बढ़िया एडिया है, उसने सोचा, फिर हाथ में पाइप लेकर वो हर रोज गाओं के अलग-अलग बाइक से पेट्रोल चुराने लगा, और चोरी के पेट्रोल से अपने बाइक पर शान से घूमता, एक दि लिया और पाइप उसमे डाल कर पेट्रोल खीच लिया, और पेट्रोल उसने कैन में भर लिया, दूसरे दिन सुबा एक बाइक के टैंक में उसने पाइप डाला और पूरा पेट्रोल अपने कैन में भर लिया, फिर पेट्रोल को बोतलों में भर कर रास्ते पर उने बेशने पेटरोल, पेटरोल, लीटर सौ रुपे का पेटरोल, वो छिलाने लगा इसमने जिस बाइक से पेटरोल चुराया था, वो बेचारा बाइक ठेलते वह वहाँ है अरे कली टैंक फुल करवाया था, पता नहीं अज पेटरोल कैसे खतम हो गया प्रगर्मी है नसा है उड़ जावत है हाँ तो एक लिटर डाल दो अब बाजू के गाउं जाकर फिर से भरवाना पड़ी फूल टेंक इसके बाद हर रोज बाइक से और कार्स से पेट्रॉल चुरणा बिट्टू का आदत बन गिया एक लिटर सौ रूपे में बेच था तो उसका बहुत बढ़िया कमाई हो रहा था पर गाउं वालों को बहुत जादा परेशानी हो रहा था एक बेचार अपने बीवी बच्चे को साथ लेकर सिनिमा देखने जा रहा था बीच रास्ते गाड़ी रुग गया मैं जानती थी आप और हमें सिनिमा दिखाने ले जाओगे अब तो आप जूट बोलोगे ही कि पेट्रोल खतम हो गया है अरे ले जाने का इरादा ही नहीं था तो घर पे ही बता सकते थे ना इस तरह बीच बजार बेज़ती क्योंकि उस बेचारे ने बच्चे को साथ लिया और रोती हुई चली गए हे भगवान सोचते रहे गया एक लड़के से उसके बाप ने कहा अज़ा सुन हमारे घर में खाने से ज़्यादा तेरा बाइक का पेट्रोल भरने में खर्चा हो रहा है बाइक घर में रख और आज से तू साइकल पर ही अपने काम पे जा वो बेचरा लड़का दंग रहे गया गाउवालों को समझ में नहीं आ रहा था कि पेट्रोल कैसे खतम हो जा रहा था वो सब गाउव का मेकानिक महश पे शक कर रहे थे अरे भाई जब से तुमारे पास से गाड़ी रिपेर करवाया है माईलेज तो इद्दम गिरी गया है अरे चार किलो मिटर में एक लीटर पेट्रोल खतम होता है अरे भाईक को कौन सा रोड रोलर का इंजी लगाया है ये टैंक में छेद कर दिया है वो महश को डारते है अरे ये कैसे हो सकता है थोड़ा भूत मैलेज गिर सकता है पर ऐसा कैसा हो सकता है ये मैलेज का प्रॉबलम नहीं है कोई और बात है वो सोचा दूसरे दिन महश के दुकान पर जो भी गाड़ी आए उनके पेट्रोल टैंक में उसने मच्छर मारने का दवाई स्प्रे कर दिया अब देख लेना मैलेज जरूर बढ़ेगा उसने कहा इसके बाद गली में बिट्टू एक बोतल और एक पाइप लेकर अराम से निकला ऐसे सीटी बजाते हुए चलते चलते वो एक बाइक के पास पहुंचे उसने देखा बिट्टू का मुँमें पाइप था हाथ में बोतल था और वो बेहोश पड़ा था उसाथ मिने गाउंवालों को जमा कर लिया इसके बाद जब बिट्टू को होश आया उसने अपने आपको जेल में पाया ये देखकर वो घबरा गया अरे वाह ये बाइक चोर और कार चोर से तो वैसे ही तंग थे बीच में से तुने पेट्रोल की चोरी भी जालू कर दी मुझे समझ में नहीं आ रहा तेरे पे कोन से सेक्शन लगाऊं ये सुनकर बिट्टू ने शरम से शर जुका लिया मच्छर वाला एक गाउ में वीरेश्ट राम का आदमी रहता था उसका पिता नातुराम मुनसिपाल्टी में नौकरी करता था एक दिन नातुराम ने वीरेश्च कहा अब मैं वालेंटरी रिटेर्मेंट लेने का सोच रहा हूं हमारे अफसर साव ने कहा है कि वो तुझे कॉन्टरेक्ट की नौकरी जरूर दिला देंगे ध्यान लगा के नौकरी करेगा तो पर्मनेंट भी हो जाएगा आगे से तुम ये सारे बावंडल गिरी बंद करो और मन लगा के काम करो विरेश बुला वैसे ये नौकरी है क्या नाथुरम बुला तुझे आटो में आसपस के गाउं घुमकर मच्चर मारने की दवाई मारना होगा बस इतना ही विरेश बोला, बास इतना ही, अरे उस धुए से मुझे अलर्जी है, और कह रहा हूँ कि उसे ही मुझे गली-गली घुमकर मारना पड़ेगा, मेरे से नहीं होगा, वैसे भी दोस्तों के सामने नाक कटेगा सो अलग, नाथुरम बुले, तेरे दोस्त क्या तुझे खाना खिल कर दोस्त कर दोस्त क्या है। उसके दो दोस्त थे जिनके नाम थे महेश और रमेश वीरेश को गली-गली धुआ मारते हुए देखकर वो बहुत हसा करते थे और सब के समने वीरेश की खिली उड़ाते थे वो कहते थे सुन तेरा आटो लेके हमारे घर के पास से मत गुजरना उस धुएं की दुरगंध हमसे सहा नहीं जाता और घरवालों ने तुझे धुआ मारते देख लिया ना तो कहेंगे इसके साथ तुम लोग दोस्ति क्यों कर रहे हो हमारी इज़त जाएगी ना भाई ये सुनकर वीरेश बहुत बेईज़त महसुच करता था और वो जो नोकरी कर रहा था उस पर गुस्सा निकालने के लिए जान बूच कर उस धुएं को वो चाट के ठेलों पर समोसे के ठेलों पर मार देता था और दुकांदर बोलते थे अरे ये क्या कर रहा है इससे तो खाने में दुरगंद हो जाएगा और कोई खाएगा भी नहीं तो वीरेश बोलता है अरे आप ही लोगों ने तो मुन्सपल्टी को दर्खस दिया है हमारे गाम में मच्चर जाता है धुआ करो तुमारे ठेलों पर बहुत मच्चर है इसलिए धुआ मारा मैं तो स्रिब मेरे नौगरी कर रहा हूँ बस और क्या दुकांदर चुप हो जाते थे फिर कई बार तो वो गाउं के अंदर जाता ही नहीं था गाउं के बाहर ही आटो रोक कर पूरा धुआ हुव पेडों पर मारता था जिसके वज़े से पेड़ पर से सारे बंदर और पक्षिया भाच जाते थे कभी-कभी तो एक ही गली में घुसकर पूरा धुआ छोड़ देता था लोग अपने स्कूटरों पर से और साइकलों पे से गिर जाते थे क्यूंकि धुआ उनकी आखों में जाती थी और जलन होती थी घरों में लोगों को नाकांद बंद करके दरवाजे खिड़किया भी बंद करना पड़ता था रमेश और महेश के घर पासपासी थे एक दिन रमेश के दादा ने कहा अरे रमेश आजकल ये धुआ मारने का गाड़ी आता नहीं है क्या बहुत मच्चर बढ़ गया है घर में रमेश बोला अरे हाथ पंका तो है इस्तमाल करो न वो दुरगन मुझसे साह नहीं जाता साथ के घर में रमेश अपने मां से कहता था अरे मच्चर के हमारे लिए नए हैं बचपन से तो कटवाते आ रहे हैं कुछ नहीं होता मच्चर काड़ने से एक दिन रमेश और महेश दोनों को तेज बुखार हुआ तो हस्पताल में भरती होना पड़ा डॉक्टर ने उनके परिवार वालों से कहा रमेश को डेंगू हुआ है और महेश को चिकन गुरिया आजकल दवाईयां बहुत महेंगी हो गई है अब तो मैना भर हस्पताल में रहना ही पड़ेगा रमेश के दादा जी ने कहा बोला था ना बेटा घर में मच्छर बढ़ गए है दाड़ी बुला कर धुआ मरवाने को कहा था तुने माना नहिं महेश की माने कहा कहते थे न मच्छर काटने से कुछ नहीं होगा अब देखा क्या हुआ रमेश और महेश दोनों बेट पर लेटे हुए थे, वो एक दूसरे के चहरे ताकते रहे गए एक मैने बाद रमेश और महेश मिलकर वीरेश की आटो के पास है रमेश ने कहा, वीरेश हमें माफ कर देना, तू कितनी अहम नौकरी कर रहा है, आज हमें समझ में आया है तू हमसे सो गुला बहतर है, तू लोगों का सेहत का रक्षा करता है उसने कहा, महेश ने कहा, हाँ वीरेश, तुझे अपने पापा का सुकर गुजार होना चाहिए कि उसने तुभे ये नौकरी दिलाया तू अगर नहीं होता ना, तो हमारी ही तरह इस गाउं के पताने कितने लोग बिमार हो पड़ते हम सब तेरे बहुत आभारी है रहे और हमें बहुत गर्व होता है ये सोचके कि तू हमारा दोस्त है उनके बाते सुनकर वीरेश दंग रह गया उसको तब समझ में आ कि जो नौकरी वो कर रहा है कितना एहम है तुरन तू अपने पिता के पास गया और उनसे माफी मांगा नाथुरम बहुत खुश हुआ उस दिन से वीरेश रोज दियमित तरीके से गाउं में मच्छर का धुआ करता और सावधानी बरत्ता कि खाने के चीजों पर उस दुए की दबाई ना छिड़के कुछी दिनों में उस गाउं में पूरी तेरह से मच्छरों का खात्मा हो गया तो गाउंवालों ने वीरेश का सतकार किया तो बच्चों जब धुआ मारने का गाड़ी आता है उस धुए के दुरगंदम सहे नहीं पाते हैं और गाड़ी वाले को कोस्ते हैं पर आपको ये समझना चाहिए कि कितने ही लोगों को सेहत बंद रहने में वो मदद कर रहा है समझ गया है?